हेलो दोस्तों, तो आज देसी रसोई में बन रहा है चिल्ला, वो भी व्रत वाला चिल्ला। तो उसको बनाने के लिए हमें चाहिए आलू। ये हमने कच्चे आलू ले लिया है और इसको हम थोड़ा सा कस लेंगे, मतलब घिस लेंगे। तो ये देखिए हमने कटोरे में ले लिया है पानी और ये देखिए इस ले लिया है ये मोटा वाला रेतना और इसमें देखिए जो मोटी वाली जाली है उधर से ही हमें इसको रेतना है। तो ये देखिए दोस्तों हमने इसको पतली पतली लच्छेदार इसको खूब बढ़िया सा रेत लिया है। तो नीचे देखिए पानी में जा रहा है, अगर पानी में या नहीं यूज करेंगे तो आलू काला पड़ जाएगा। तो उसके बाद देखिए दोस्तों हमें चाहिए ये सिंघाड़े का आटा। तो हाँ दोस्तों व्रत के लिए बन रहा है ना, तो हमें चाहिए सिंघाड़े का आटा। तो ये देखिए दोस्तों हमने सिंघाड़े का आटा इसमें रख लिया है कटोरे में। तो ये देखिए हमारा तैयार है। तो अब इसमें हम कुछ चीज़ें मिलाएंगे। तो पहले सबसे पहले हम मिलाएंगे इसमें कटी हुई धनिया। तो दोस्तों ये देखिए हमने हरी धनिया पत्ती इसको बढ़िया सा धोकर काट लिया हुआ था और ये देखिए दोस्तों हमने इसमें मिला दिया। और इसको मिलाने के बाद दोस्तों हम इसमें मिलाएंगे आलू के लच्छे। तो ये देखिए दोस्तों कच्चे आलू के लच्छे हमने अभी काटे थे ना, तो ये देखिए उसी के लच्छे हम पानी इसको निचो लेंगे। निचोड़ने के बाद इसका इसको सूखा सूखा इसमें डालेंगे। तो ये देखिए दोस्तों हमने पानी निथार कर और इसको बढ़िया सा इसमें मिला देंगे। तो ये देखिए दोस्तों हमने इसमें पूरा का पूरा इसमें मिला दिया हुआ है। अब इसमें मिलाएंगे दोस्तों हम ये कटी हुई मिर्च। तो अगर आप मिर्च नहीं खाना चाहते तो आप स्किप कर सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों हमने मिर्च को चार मिर्च लिया, तीखा में बहुत पसंद है। तो ये देखिए दोस्तों हमने चार मिर्च लिया हुआ है, इसको हमने बारीक बारीक इसमें कतर कर डाल देंगे। तो देखिए इसमें डाल दिया। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। तो ये देखिए हमारे पास सेंधा नमक था, ये देखिए हिम गोल्ड का सेंधा नमक है, व्रत का है, ये किसी भी पंसारी की दुकान में आराम से मिल जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों हमने एक से डेढ़ चम्मच हमने ले लिया इसमें नमक और नमक को ऐड कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों हमने थोड़ा सा नमक ले लिया है। नमक ऐड करने के बाद इसको हाथ से मिलाएंगे। तो चलिए आप चाहे तो चम्मच से मिला सकते हैं, लेकिन हाथ से जितना अच्छा मिलेगा उसकी बात और कुछ नहीं होगी। तो ये देखिए दोस्तों हाथ से इसको हम खूब बढ़िया सा सान लेंगे। इसमें आप ध्यान रहे आट पानी अभी नहीं मिलाना है। तो ये देखिए दोस्तों इसको खूब बढ़िया सा सान लिया। अब इसमें मिलाएंगे हम पानी। तो ये देखिए दोस्तों हमने थोड़ा सा पानी इसमें ऐड किया और इसको जैसे आटा सानते हैं ना उसी तरह खूब बढ़िया सा हम इसको सान लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों हमने आटे की तरह इसको खूब बढ़िया सा गूंथ लिया हुआ है। ये देखिए बड़ तैयार हो चुका है। थोड़ा सा पानी और लेंगे। तो इससे क्या होगा दोस्तों, हमारी जो पकौड़ी बनेगी या चिल्ला बनेगा या आप पैनकेक भी बना सकते हैं, तो वो बहुत बढ़िया सॉफ्ट सॉफ्ट बनेगा। तो ये देखिए दोस्तों हमने इसको खूब बढ़िया सा सान लिया है और ये देखिए हमारा लगभग बिल्कुल से तैयार हो चुका है। अब इस स्टेज में थोड़ी देर के रख रख देंगे। देखिए थोड़ी देर हो चुका है। अब इसमें मिलाएंगे हम पानी। पानी ऐड करने के बाद इसको खूब बढ़िया सा चम्मच की मदद से इसको खूब बढ़िया सा चला लेंगे। तो ये देखिए तो आप चाहे तो इसी स्टेज पे आप पकौड़ी छान सकते हैं, बहुत मस्त पकौड़ी बनकर तैयार होगी। तो फिलहाल हम चिल्ला बनाएंगे, तो उसके लिए हम इसमें डाल देंगे पानी। पानी ऐड करने के बाद इसको खूब बढ़िया सा चला देंगे। तो हमें बनाना है पतला सा घोल।
ठीक है, घोल की तरह बनाना है ताकि हमारा चिल्ला आसानी से बन जाए। तो ये देखिए दोस्तों, हम चम्मच की मदद से इसको एक तरह तरफ़ से और बढ़िया से इसको घुमाते रहेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा ये कंटेस्टेंट देखिए खूब बढ़िया से हमारा बन के तैयार हो चुका है ना। तो चलिए तवे के ऊपर तो ये ले लिया हमने फ्राइंग पैन और इसमें हम मिलाएंगे डोसा वाला तवा है और इसमें लगाएंगे हम थोड़ा सा तेल। तेल ऐड करने के बाद दोस्तों इसको चम्मच की मदद से खूब बढ़िया से लगा लेंगे चारों तरफ। अब इसमें जो घोल है इसको हम इसमें मिलाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हम इसमें थोड़ा इसको केक बना पैनकेक बनाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हम इसको एक कलछुल की मदद से इसको खूब बढ़िया से इसको रख लिया है। अब इसको एक कलछुल की मदद से इसको खूब बढ़िया से आप इसको गोल आकार में शेप दे सकते हैं। तो आप चाहे तो और पतला बना सकते हैं, आप चाहे तो और मोटा बना सकते हैं। तो फ़िलहाल हम इसको इसी तरह बनाएंगे। तो ये देखिए हमने दूसरा भी इसमें ऐड कर लिया है। इसी तरह दूसरा भी हमको बढ़िया से बनाएंगे, इसी तरह तीसरा भी बनाएंगे। तो एक पैन में हम लगभग चार बना सकते हैं, तो ठीक है। तो ये देखिए हमने तीसरा भी इसी तरह खूब बढ़िया से आप बना लीजिए, गोल गोल बना लीजिए। और हमारा थोड़ा सा मोटा बनेगा। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमने बना लिया हुआ है और बना के मेरा तैयार हो चुका है। अब इसको थोड़ी देर के लिए हम पकने देंगे। तो इसी स्टेज में हम लगा इसमें थोड़ा सा एक से डेढ़ चम्मच, मतलब एक ही चम्मच मान लीजिए। तो इसमें हम एक एक बूंद करके इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तेल। और तेल डालने के बाद आप घी भी डाल सकते हैं दोस्तों। तो ये देखिए हम खाने वाला घी है। तो ये देखिए हम इसमें वो खूब बढ़िया से हो गया, तो हम इसको पलट देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हम आपको पलट के दिखाएंगे। ये देखिए हमारा लगभग नीचे से सेक चुका है। इसी तरह हम दूसरा भी पलट लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसको भी पलट लिया है और हमारा खूब बढ़िया से ये पक्का तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, हमने एक साइड पक गया। ये देखिए हमने तीसरा भी पलट दिया। इसी तरह दोस्तों हम इसको चौथा भी पलट देंगे। तो आप चाहे तो इस तरह बना सकते हैं, तो आप चाहे तो नहीं बना सकते हैं। तो फ़िलहाल हमने थोड़ा सा बना के आपको दिखाया था। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा लगभग तैयार हो गया है। अब इसको हम दबा दबा के खूब बढ़िया सा सेक लेंगे। तो इसमें थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है दोस्तों, लेकिन क्या कहते हैं, जल्दी बनता है, बहुत बढ़िया लगता है। अगर आपको तेल ज़्यादा नहीं खाना है तो आप इस तरह भी इसको बना सकते हैं। तो ज़्यादा पूड़ी उड़ी बनाने में बहुत दिक्कतें आती हैं दोस्तों, तो इसमें बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है। तो ये देखिए दोस्तों, फ़िलहाल हमने इसको खूब बढ़िया सा सेक लिया है। से दबा दबा के खूब बढ़िया सा सेक लीजिए, क्योंकि तेल में फ्राई होता है तो खूब बढ़िया से पक जाता है। और इसमें आपको सेक के बनाना पड़ेगा तो थोड़ा सा समय लगता है। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसको दबा दबा कर खूब बढ़िया सा सेक लिया हुआ है। ये देखिए दोस्तों, हम इसको अलट पलट के आपको बढ़िया सा दिखा रहे हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा सेक कर बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो ध्यान रहे दोस्तों, ये ज़्यादा जलने ना पाए। तो ये देखिए दोस्तों, हम आपको पलट के दिखा रहे हैं, ये हमारा लगभग तैयार हो चुका है। तो चलिए एक ले लेते हैं प्लेट। अब प्लेट में इसको हम बढ़िया सा निकाल लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने ले लिया है प्लेट। अब ये चारों को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसके बाद बनाएंगे हम चिल्ला। तो उसके लिए भी अभी हमें उतना पतला, अभी और पतला करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने चारों लगभग निकाल लिया है। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा लगभग तैयार था। ये देखिए बन के तैयार हो गया।
अब हम chilla बनाने के लिए क्या करेंगे, ये जो घोल था ना, इसी में हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल पतला घोल ऐड करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसको खूब बढ़िया से चला लिया। इसमें पानी ऐड करने के बाद देखिए तो इसे हमारा घोल पतला घोल बनकर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये देखिए हमारा पतला घोल बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए ये डोसे वाले तवे पे, तो डोसे वाला तवा हमारा बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। तो चलिए उसी में हम डोसा बनाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने अब मेरे देखिए घोल देखिए बहुत पतला था ना, तो ये देखिए हम इसमें फिर से इसमें थोड़ा सा तेल लगाएंगे। तेल लगाने के बाद हम ये जो डोसा है तो इसको हम इसमें पलटेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने कलछुल की मदद से ये देखिए हम इसको चला कर भी दिखा दे रहे हैं। ये देखिए एक बार डाल देंगे तो ये देखिए हमने इसमें डाल दिया। अब इसको हम क्या करेंगे, चारों तरफ से खूब बढ़िया सा फैला लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने ये क्या किया, चारों तरफ से बढ़िया सा फैला लिया। और ये देखिए आप कलछुल की मदद से आप इसको खूब बढ़िया सा शेप में, गोल शेप में दे सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने खूब बढ़िया से इसको फैला दिया है। और लगभग लगभग हमारा, आप अगर इसमें चाहें तो आप कटी हुई गाजर डाल सकते हैं, तो थोड़ी सी शिमला मिर्च डाल सकते हैं अगर आप खाते हो तो, नहीं खाते हो तो आप स्किप कर सकते हैं। तो व्रत का बना रहे हैं तो इसमें ज़्यादा मत डालिए, अगर आप खाना चाहते हैं तो आप खा सकते हैं। तो फ़िलहाल हम नहीं खाते तो इसलिए हमने नहीं डाला हुआ है। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा ये बनकर तैयार हो चुका है। अब इसमें हम चारों तरफ से थोड़ा थोड़ा तेल डाल देंगे। तो ये देखिए हमारा परफेक्ट हो गया। अब इसको हम आपको पलट कर दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हम इसको पलट देंगे। तो ये, ये लीजिए दोस्तों, ये बन गया ना। ये बहुत जल्दी बनकर तैयार होता है दोस्तों। इसमें कम ऑयल में बहुत जल्दी बनकर तैयार होता है, इसमें कोई झंझट नहीं होता। ये तो ये देखिए हमने इसको दबा दबा कर खूब बढ़िया से सेक लिया है। अब पलट कर भी आपको दिखा दें, ये देखिए हमारा पर दूसरी साइड भी खूब बढ़िया से पक गई है। तो अब इसको हम क्या करेंगे, इसी प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, तो ये देखिए दोस्तों हम इसको प्लेट में निकाल लिए, ठीक है। तो ये देखिए दोस्तों, आप इस साइड भी देख लीजिए, उस साइड भी हमने अब इसी तरह देखिए हम दूसरा भी बना देंगे। तो हमारा पतला घोल था, तो ये देखिए हमने इसको ऐसे ही पलट दिया। तो कलछुल की मदद ही नहीं पड़ी। अब इसको क्या करेंगे, गोल शेप में खूब बढ़िया सा आकार दे देंगे। ये थोड़ा सा बड़ा बन गया है तो कोई दिक्कत नहीं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने भी इसको पूरे एक प्लेट में भर कर बना दिया है। तो ये देखिए जितना बड़ा मेरा पैन था, डोसा वाला तवा था, उसके बराबर ही बन के तैयार हो गया। ये देखिए हमारा लगभग तैयार हो चुका। अब इसके चारों तरफ हम थोड़ा थोड़ा डाल देंगे तेल। तेल डालने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए हम बढ़िया सा पका लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसमें तेल डाल दिया। आप देख सकते हैं ये थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे पक कर तैयार हो जाएगा। ये देखिए बिल्कुल सूख गया, ये नीचे से हमारा पकने के लिए तैयार हो गया। तब इसको क्या करेंगे, हम धीरे से इसको क्या करेंगे, पलट देंगे। तो इसमें दोस्तों बहुत बढ़िया होता है, ये बहुत जल्दी पलट जाता है और नीचे लगता भी नहीं है। तो ये देखिए दोस्तों, हमने ये बढ़िया सा पलट लिया। ये देखिए एक दो तीन, पलट गई। तो है ना दोस्तों, ये देखिए कमाल का हमारा डोसा बन के तैयार हो चुका है। रोज़ रोज़ पूड़ी खाते खाते मतलब बोर हो जाता है आदमी, कितना पूड़ी खाएगा। तो आप ये इस, इस तरह भी बना सकते हैं, अदल बदल के आप बनाइए। और व्रत का समय ही है, आपकी बात सावन देखिए दोस्तों दो महीना पड़ा है तो मलमास की वजह से। तो ये देखिए दोस्तों, ये सावन का बहुत बढ़िया मौसम चल रहा है। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा ये vrat ka recipe बनकर तैयार हो गई है। तो इसको भी आप दबा दबा कर खूब बढ़िया से सेक लीजिए, किनारे सेक लीजिए, बीच में सेक लीजिए। तो सिंघाड़े का आटा दोस्तों बहुत देर में पकता है। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा ये बनकर तैयार हो गया। तो इसको खूब बढ़िया से दबा दबा कर हम बढ़िया से सेक लेंगे। इसको भी हम क्या करेंगे, एक प्लेट ले लेंगे, प्लेट में इसको हम बढ़िया सा निकालेंगे। तो इसको भी पलट के देखेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा पलट लिया। तो इधर भी हमारा खूब बढ़िया सा तैयार हो गया है, ठीक है। तो इधर भी हम बढ़िया सा पलट लेंगे इसको। दूसरी तरफ हमारा थोड़ा सा हल्का सेका है, इसको हम खूब दबा दबा कर खूब बढ़िया से सेक लेंगे, कच्चापन इसका हट जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा लगभग तैयार हो चुका है। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं प्लेट में। ये देखिए दोस्तों, ये रही प्लेट और इसमें हमने निकाल लिया। तो इसी तरह हम जितने भी बैटर हैं सारे को बना लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा ये बनकर तैयार हो गया। देखिए हमारा कितना बना है, एक दो तीन चार, चार चिल्ला बन के तैयार हो गया, चार पैनकेक बन के तैयार हो गया। तो दोस्तों ये हमारे पास तीन ही बचा है, बनाते बनाते मेरा बच्चा लेके भाग गया। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा तीन ही बचा है और चार चिल्ला बचा है, ठीक है। तो आप इसको चाहे आलू की सब्जी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो फ़िलहाल हमने बनाया नहीं, तो हम ऐसे ही सर्व करेंगे, बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और लाइक शेयर चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। Bye bye, see you.